Welcome to Informal Newz. Don't forget to like, comment and subscribe. अगर आप भी बालों की सफेद होने की समस्या से निजात पाना चाहते हैं तो आप इन घरेलू चीजों को अपनाकर इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल के बिगड़े खान पान और खराब lifestyle की वजह से कुछ लोगों के बाल उम्र से पहले ही सफेद होने लगते हैं। वहीं कुछ लोग अपने बालों पर तरह तरह के एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, जिससे बाल जल्दी सफेद होने लगते हैं। इसके साथ ही बाल जल्दी टूटने लगते हैं और कमजोर हो जाते हैं। इसलिए अगर आप भी बालों की सफेद होने की समस्या से निजात पाना चाहते हैं तो आपकी रसोई में मौजूद ये चीजें आपके लिए फायदेमंद हो सकती है। तो आइए जान लेते हैं किन चीजों से बालों को फायदा होगा और इसका हम किस प्रकार इस्तेमाल कर सकते हैं। सफेद बालों की समस्या से छुटकारा पाने के लिए हम इन घरेलू चीजों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं इन घरेलू चीजों के बारे में। नंबर वन, आंवले का इस्तेमाल करके हम बालों की कई प्रकार की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं कैसे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बालों में आंवला लगाने से कई फायदे मिलते हैं। इसके लिए आप आंवले से बने हेयर मास्क को अपने बालों में लगा सकते हैं। इसके लिए आपको एक बाउल में दो से तीन आंवला को पीसकर उसका गूदा निकालना है। इसके बाद एक एक चम्मच मीठा बादाम तेल और शहद मिलाकर बालों पर इसे लगा लें और आधे घंटे तक रहने दें। इसके बाद हेयर वॉश कर लें। इससे आपके बालों की जड़ें मजबूत होगी और आपके बाल सफेद होने से बचेंगे। नंबर टू, प्याज का भी इस्तेमाल बालों के लिए काफी फायदेमंद होता है। आपको बता दें कि बालों की परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए प्याज भी कम नहीं है। इसके लिए आपको दो दो चम्मच प्याज और नींबू का रस मिलाकर अपने बालों में लगाना है और कम से कम तीस मिनट बाद हेयर वॉश करना है। अगर आप सप्ताह में दो से तीन बार इसे लगाएंगे तो इससे आपके बालों की सफेदी दूर हो जाएगी। नंबर थ्री, ब्लैक टी का भी इस्तेमाल करके बालों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बालों की समस्या से छुटकारा पाने के लिए ब्लैक टी भी शानदार ऑप्शन है। इसके लिए आप दो ग्लास पानी को उबाल ले और इसमें तीन से चार चम्मच ब्लैक टी डालकर एक चम्मच नमक भी डाल ले। इन सबको उबाल कर छान ले और बालों में लगा ले। इसके बाद करीब थर्टी मिनट तक इसे बालों में रहने दे और फिर बालों को धो ले। इससे आपके बालों का रंग काला रहेगा। नंबर फोर, चौलाई भी होता है बालों के लिए फायदेमंद। जिन लोगों को सफेद बालों की समस्या छुटकारा पाना है उनके लिए चौलाई यानी अमरनाथ एक बेहतर ऑप्शन है। इसके लिए एक कटोरी चौलाई के पत्तों को पीसकर बालों में लगाएं और कम से कम एक घंटे ऐसे ही रहने दें।
इससे आपके बालों में कमाल का रंग आएगा और आपके बालों की ग्रोथ बढ़ेगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thanks for watching this video.